Peter Pan, that's what they call me.
Hello दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit. आज के इस वीडियो में मैं mileage की बात करने वाला हूं। अक्सर लोग परेशान रहते हैं कि कार mileage नहीं दे रही या फिर कंपैरेटिवली कम दे रही है। कुछ लोग ये कहते हैं कि स्टार्टिंग में कार इतना एवरेज देती थी, अब कार इतना एवरेज दे रही है, एवरेज काफ़ी ड्रॉप हो चुका है। तो देखिए, उसके कई फैक्टर्स होते हैं, लेकिन एक सबसे बड़ा जो फैक्टर है जो हम पूरी तरह से इग्नोर कर देते हैं वो होता है electrical load. बिल्कुल electrical load जो भी कार पे पड़ता है वो हम उसे इस तरह फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि हाँ इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उन चीज़ों से फ़र्क पड़ता है। जैसे अगर मैं फॉर एग्जांपल बात करूं कि अगर हमारी कार में 55 या 60 वाट के बल्ब्स आते हैं, 55 वाट 60 वाट्स के हेडलाइट्स के बल्ब आते हैं, तो उसकी जगह लोग 100 वाट, 110 वाट या 120 वाट के बल्ब्स लगा देते हैं। उसका जो भी लोड है वो कहाँ डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ये लोड कहाँ पड़ रहा है, उसका लोड डायरेक्ट पड़ रहा है हमारी बैटरी पर, और बैटरी पर भी डायरेक्ट नहीं, हमारे इंजन पर। इंजन पर कहाँ से पड़ रहा है? इंजन पर पड़ रहा है ऑल्टरनेटर से। जैसा मैं देखिए आपको सीधी सीधी बात बताता हूँ, आपने जेनसेट देखे होंगे, जनरेटर जो होते हैं, कभी लाइट चली जाती है या फिर कोई प्रोग्राम फंक्शन होता है उसमें जनरेटर चलते हैं। जब जनरेटर हम स्टार्ट कर देते हैं, कोई लोड नहीं पड़ता, तो उसकी आवाज़ एक अलग होती है। लेकिन जैसे जैसे electrical load उस पर पड़ता है वैसे वैसे इंजन पर भी लोड पड़ता है। आपने देखा होगा तुरंत एकदम से पावर ज़्यादा लगने लगती है, हमें फील होने लगता है, धुआं छोड़ने लगता है। ओवरऑल जो उस पर लोड होता है वो बढ़ जाता है इंजन पर। वो क्यों? क्योंकि जो भी हमारा electrical load है वो ऑल्टरनेटर पर बढ़ गया है, उसको कोप अप करने के लिए, सप्लाई करने के लिए ऑल्टरनेटर ने सारा लोड डाल दिया है इंजन पर। तो यही सारी चीज़ें बिल्कुल उसी तरीके से होती हैं कार में। अगर आप हेडलाइट्स की जो वाटेज है वो बढ़वा रहे हैं, बल्ब जो है हाई वाटेज के डलवा रहे हैं, चाहे आप बेस ट्यूब डलवा रहे हैं, बेस ट्यूब बहुत लोग डलवाते हैं, एम्प अलग से सेट होता है, बेस ट्यूब लग जाती है। तो आपने देखा हो, आप चाहे ट्राई करके देख सकते हैं, जैसे ही बूम बूम आवाज़ होती है, हेडलाइट आप जलाएंगे तो हेडलाइट पे भी लोड पड़ता है, हेडलाइट कम ज़्यादा कम ज़्यादा होती है हर बेस की बीट पर। तो वो क्या होता है, वो जैसे ही हर बेस पे, क्योंकि बेस ट्यूब का काम क्या है, एम्प एकदम से करंट देता है, उसे पावर देता है जैसे ही बेस आता है। और वही बेस कहाँ से आता है, जो इलेक्ट्रिकल पावर है वो मिल रही है उसे ऑल्टरनेटर से। ऑल्टरनेटर कहाँ से सप्लाई कर रहा है, वो सप्लाई कर रहा है इंजन से। तो यही सारी चीज़ें, आप चाहे हॉर्न लगवाइए, चाहे आप आइडल कंडीशन में अगर मान लीजिए कोई भी इलेक्ट्रिकल आपने अलग से ऑक्स लाइट्स लगवा दी हैं, किसी भी तरह की ए टू जेड आप कोई भी इलेक्ट्रिकल एसेसरी उसमें लगवा रहे हैं, तो आप इनडायरेक्टली अपने इंजन पर लोड डाल रहे हैं और वो इंजन का लोड आपको रिजल्ट देगा बैड एफिशिएंसी में।
जो बैड mileage एफिशिएंसी होगी वो आपको बिल्कुल सामने दिखेगी। अगर आप स्टॉक गाड़ी 19 की या 20 की mileage निकाल रहे हैं, वही कुछ समय बाद वो mileage जो होती है 18 की या साढ़े अट्ठारह की चली जाती है। वो इसीलिए चली जाती है क्योंकि आप उस मीन वाइल उस बीच के समय में आपने कई सारी एसेसरीज लगवा ली होती हैं और भी कई रीज़न होते हैं, लेकिन जिस रीज़न को हम बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं वो होता है electrical load. I hope आपको ये चीज़ कुछ समझ आई होगी और आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। जय हिंद।
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.